Good afternoon all of you. We are studying here Poverty as Challenge, third chapter of economics for class 9. So आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Inter-State डिस्पैरिटीज़ को इन टर्म्स ऑफ poverty. उसके बाद में हम Global Poverty Scenario को देखेंगे और लास्ट में हम Causes of Poverty को डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि India में ये poverty आई तो कहाँ से आई और क्यों आई, राइट। सो ये लेक्चर बहुत ही इम्पोर्टेंट होने जा रहा है, तो आपको इसको लास्ट तक देखना है, बीच में कैसे छोड़ना नहीं है। ओके, जनरली मैं, मैंने ऑब्जर्व किया है कि आप लोग बीच में छोड़ देते हैं, सो इसको लास्ट तक देखिए। सो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो क्लास की शुरुआत में ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे शिवारमन की यहाँ पे स्टो-, स्टोरी को डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि ये शिवारमन व्यक्ति कौन था, कहाँ पे रहता था, क्या काम करता था, उसकी फैमिली क्या थी, उसके फैमिली में कौन-कौन लोग रहते थे और उसके पर्सनल और उसके फैमिली के क्या-क्या इशू थे। तो इस स्टोरी को समझने के बाद में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी कि ये poverty क्या होती है एक्चुअली और इसकी इम्पैक्ट क्या होते हैं। जैसे वैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में ये सब चीज़ें डिस्कस की है, poverty, poverty लाइन को डिस्कस किया, सोशल एक्सक्लूजन क्या होता है या वल्नरेबल ग्रुप्स क्या होते हैं, आ, नेशनल इनकम क्या होती है, नेशनल poverty क्या होती है, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस की है। फिर भी हम स्टोरी को इसलिए पढ़ते हैं ताकि हमें कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छी तरह से समझने में मदद मिले, राइट। तो देखते हैं यहाँ पे शिवरामन की स्टोरी देखते हैं। So Sivaraman is a cobbler, lives in a small village near Karur town in Tamil Nadu. तो ये शिवरामन जो है वो कास्ट से कोबलर है, मतलब मोची है, शूज़ मेकिंग का वगैरह काम करता है, उसका ट्रेडिशनल काम है। और एक छोटे से गांव में वो रहता है अपनी झुग्गी बना के, जो कि करूर टाउन के पास में, और ये करूर टाउन आपका तमिलनाडु में आता है। तो करूर अपने आप एक हैंडलूम और पावर लूम में क्या है, फेमस है। तो यहाँ पे हैंडलूम की पिक्चर्स आप देख रहे हो और पावर लूम की भी देख रहे हो। तो ये हैंडलूम और पावर लूम जो, अ, यूज़ किया जाता है, तो जनरली कॉटन को प्रोसेस किया जाता है, यार्न प्रोड्यूसिंग के लिए इसको यूज़ किया जाता है। तो मतलब करूर में, अ, ये कॉटन इंडस्ट्री होगी इसका मतलब, ठीक है। सो अभी बात करते हैं हम शिवारामन की, राइट। तो शिवारामन की जो फैमिली है वो 8 मेंबर्स की है, तो, अ, इंक्लूडिंग शिवारामन। तो कौन-कौन लोग रहते इसके फैमिली में, तो सबसे पहले इनके जो पिताजी है वो एक्सपायर्ड हो चुके हैं, मतलब फादर एक्सपायर्ड हो चुके हैं। तो इनकी मदर है more than 65 years old age, हाँ, जो कि एक विडो है और, अ, काफ़ी बीमार बीमार रहती है वो। सो उनके हेल्थ का इशू शिवारामन के आगे है। सेकंड थिंग, इनकी वाइफ है, तो वाइफ इनको मदद करती है, घर के काम में भी मदद करती है और खेतों में भी जाके वो काम करती है, जिनका नाम यहाँ पे शशिकला दिया हुआ है, ठीक है। शशिकला नाम की इनकी वाइफ है। आ, इसके अलावा इनकी एक सिस्टर है जो कि अनमैरिड है, 25 इयर्स ओल्ड है। और शिवारामन को और शशिकला जी को यहाँ पे चार बच्चे भी है, जिनमें थ्री डॉटर्स है और एक सन है, राइट। सो ये जो बच्चे हैं, आ, इनका जो एज ग्रुप है, तो एज ग्रुप क्या दिया हुआ है आपको, वन ईयर से लेके सिक्सटीन ईयर्स तक के एज ग्रुप में ये फोर चिल्ड्रेन शिवारामन को है, ठीक है। तो ये ओवरऑल व्यू हो गया इनके फैमिली का। अभी बात करेंगे कि एट मेंबर के फैमिली को चलाना है, उनका लालन पालन करना है, तो इनको काम भी करना पड़ेगा। तो ये काम क्या करते हैं, तो ये एग्रीकल्चरल लेबरर का काम करते हैं, मतलब एग्रीकल्चर लेबर है ये, या लेबर है इसका मतलब खुद की इनके पास में कोई लैंड नहीं है, एसेट्स नहीं है, या जो कि ये झुग्गी में भी रहते हैं, आउटस्कर्ट, विलेज के आउटस्कर्ट में। और इनको काम करने के पर डे फिफ्टी रुपीज़ मिलते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि काम करने की इनको फिफ्टी रुपीज़ पर डे मिलते हैं, जो कि बहुत ही लो इनकम है, बहुत ही ज़्यादा लो वेजेस मिलते हैं। इनके साथ में इनकी वाइफ भी शशिकला काम करने के लिए जाती है खेतों में, उनको twenty five percent, sorry twenty five rupees per day मिलता है, तो इनके आधा मिलता है। तो यहाँ पे देखो आ, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं आपको, मतलब as compare to mens womens get low income बोल सकते हैं हम यहाँ पे। इन दोनों की इनकम को भी जोड़ दिया जाए, ठीक है, महीने की, तो ये बहुत ही लो इनकम है, बहुत ही कम इनकम है कि एट मेंबर्स की जो फैमिली है यहाँ पे, तो उनकी पूरी तरह से जो फंडामेंटल नीड्स है, जैसे रोटी, कपड़ा, मकान और बाकी जो दूसरी चीज़ें, तो उनको इस इतनी कम लो इनकम में पूरा नहीं किया जा सकता है। तो इसका मतलब यहाँ पे शिवरामन और उनकी वाइफ जो शशिकला है, बेसिक नीड्स को पूरा करने में अनेबल है, तो मतलब पुअर है, poverty से घिरे हुए लोग हैं, राइट। तो अभी देखो आ, ये जो काम करते हैं एज एन फार्म लेबर, तो फार्म में देखिए एक सीजनल एम्प्लॉयमेंट होता है, मतलब चार पाँच महीने तक गांव के खेतों में काम होता है, उसके बाद में पाँच छः महीने वहाँ पे काम नहीं होता है। तो इनको चार पाँच महीने ही गांव में एम्प्लॉयमेंट मिलता है, तो ये सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट के शिकार हो जाते हैं पाँच छः महीने के लिए। तो पाँच छः महीने क्या फिर ये खाएंगे नहीं, पिएंगे नहीं, हाँ, राइट। तो ज़िंदा रहने के लिए काम तो करना ही पड़ेगा, अर्निंग आएंगी तभी तो बेसिक नीड्स को पूरा कर पाएंगे। तो इनको काम ढूंढने के लिए फिर शहर जाना पड़ता है। तो देखो यहाँ पे अभी शहर जाने के बाद में भी जैसे ये तो फार्म लेबर थे, ये फार्म पे काम कर सकते, दूसरा कोई काम तो इनको आता नहीं, शायद ये एजुकेटेड भी नहीं है। अगर एजुकेटेड होते और इनमें अगर स्किल होता तो ये अच्छे जगह पे शायद जॉब करते। तो देखो करूर जहाँ पे यहाँ पे हैंडलूम और पावरलूम की फैक्ट्रीज है, मतलब यहाँ पे वर्क चलता है। अगर इनको हैंडलूम या पावरलूम पे काम करने का एक्सपीरियंस होता वो या वो उनमें वो स्किल होता तो शायद इनको ढंग का काम मिलता और इनको वेजेस भी ज़्यादा मिलते। लेकिन ये वाला भी ऑप्शन इनके पास में नहीं है, तो इनको कैसे कोई दूसरा ऑड वर्क मतलब इनको ढूंढना पड़ेगा या करना पड़ेगा। तो ये पॉसिबिलिटी सब यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। अभी देखो इसके कारण इनका बहुत ज़्यादा लो इनकम होने के कारण अभी शिवरामन के सामने कौन-कौन सी समस्या है। तो देखो he is unable to give treatment to his ill mother. जो उसकी एजेड यहाँ पे मदर है तो उसको प्रॉपरली ट्रीटमेंट नहीं दे पा रहा है क्योंकि उसके पास में कोई पैसा नहीं है यहाँ पे। दूसरी बात, unable to send his children in school, जो चार बच्चे हैं उनको वो प्रॉपरली स्कूल में नहीं भेज पा रहे क्योंकि पैसे की कमतरता है यहाँ पे, लैक ऑफ मनी बोल सकते हैं। Unable to find a suitable groom for his sister because of lack of money. उसकी जो शिवारामन की जो बहन है यहाँ पे सिस्टर है तो वो अनमैरिड है, उसके लिए प्रॉपरली वो कैसे एक अच्छा ग्रूम मतलब दूल्हा नहीं ढूंढ पा रहा है because of lack of money. तो पैसा न होने के कारण कितनी सारी प्रॉब्लम्स को उसको फेस करना पड़ रहा है और यहाँ पे सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट को भी फेस करना पड़ रहा है। तो काफ़ी बहुत ज़्यादा लो इनकम होने के कारण देखो यहाँ पे तो सिर्फ ये जो शिवारमन और शशिकला जो है तो ये सिर्फ दो वक्त के रोटी के लिए ही स्ट्रगल कर रहे हैं। यहाँ पे अपने फैमिली को दो वक्त की रोटी जो है उसको दिलाने में ही इनको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है। तो, तो बाकी की जो चीज़ें जैसे बच्चों को स्कूल में भेजना, उनको फिर स्कूल की यूनिफॉर्म दिलाना, उसके बाद में स्कूल की जो स्टेशनरी है, स्कूल की जो फीस है, ये बाकी चीज़ें देना, तो ये तो बहुत ही लग्जरीज हो गया उनके लिए। मतलब जो एक आम इंसान जो होता है जो अपने लाइफ में जैसे बाकी चीज़ों को परचेस करता है, कार हो गया या बाकी मशीनरीज को वगैरह या बाकी हाँ इलेक्ट्रॉनिक के गैजेट, जो भी चीज़ें लग्जरियस में आती है, राइट। तो वैसे इसके लिए तो ये बेसिक जो नीड्स है एजुकेशन की वगैरह, ये भी सब चीज़ें लग्जरियस में आ जाएंगी। तो इससे पता चलता है कि शिवरामन एक फार्म लेबर है जिसकी अगर लो इनकम है तो लो इनकम के कारण कितने ज़्यादा प्रॉब्लम्स को इनको फेस करना पड़ रहा है। शायद बच्चों को जो दूध देना होता है एक टाइम का, तो उस दूध के पैसे भी इनके पास में देने के लिए शायद ही हो, ऐसी ये सिचुएशन है। और देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, अभी बच्चे स्कूल में नहीं जाएंगे तो आगे जाके बच्चे भी शिवरामन जैसी ही लाइफ को क्या करेंगे, सर्वाइवल करेंगे। शिवरामन चाहता है कि वो अपने बच्चों को स्कूल में भेजे, लेकिन स्कूल में भेजने से पहले दिमाग में आ, ये आता है शिवरामन के कि आगे जाके तीन तीन बच्चों की शादी भी करना है, बहन की भी शादी करना है, तो पैसे अगर बचाएंगे शिवरामन पैसे अगर जोड़ेगा नहीं, बचाएगा नहीं, तो आगे जाके ये सब चीज़ें कैसे करेगा वो। तो अभी देखो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन है, मतलब poverty के अलग अलग फेस होते हैं। अगर जिस व्यक्ति की इनकम बहुत लो हो और अनएम्प्लॉयमेंट का जो व्यक्ति शिकार हो, तो poverty हर एंगल से उसको क्या करती है, यहाँ पे तोड़ती है। उसकी ना तो सोशल प्रोग्रेस होती है, ना बच्चों की प्रोग्रेस होती है, आ, ना तो मतलब हर टाइप के इशू उसको फेस करने होते हैं, एजुकेशनल इशू फेस करने होते हैं, हेल्थ से रिलेटेड इशू फेस करने होते हैं, सोशल जो रिस्पेक्ट चाहिए होती है वो नहीं मिलती है, सोशल जो कंट्रीब्यूशन होता है सेलिब्रेशन में या बाकी चीज़ों में वो नहीं हो पाता है। मतलब हर चीज़ से उसको कैसे आ, जो, जो हमने पढ़ा था सोशल एक्सक्लूजन, जो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था, तो उस टाइप का आ, ये जो शिवरामन जैसी जो फैमिली है उसमें वो कन्वर्ट हो जाती है, राइट। और इन फ्यूचर अगर कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, नेचुरल डिजास्टर जैसी सिचुएशन, तो उसमें ये पूरी तरह से क्या हो जाती है, बर्बाद हो जाती है। फिर अगर झुग्गी भी है और अर्थक्वेक आ जाए या कोई फ्ल आ, मतलब ड्रॉट जैसी सिचुएशन आ जाए या आ, कोई फ्लड वाली सिचुएशन बन जाए, तो फिर से ये अपनी झुग्गी भी नहीं बना पा सकेगा। इतने भी पैसे नहीं आ, होते ऐसे फैमिली के पास में, मतलब आ, ऐसे लैंडलेस फार्म लेबर के पास में, राइट। सो हमने इस एग्जाम्पल में ये सब चीज़ें डिस्कस की है। I hope कि इस एग्जाम्पल से आपकी सारी आइडिया क्लियर हो चुकी हो। तो अभी शिवरामन की जो फैमिली है तो उसमें जो बच्चे हैं तो वो बच्चे भी आगे क्या करेंगे, poverty के साइकिल को ही कंटिन्यू करेंगे। मतलब शिवरामन खुद पुअर है, उनके बच्चे भी पुअर ही रहेंगे, क्योंकि स्कूल नहीं जाएंगे, हाँ, पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं तो उनमें कोई स्किल डेवलप नहीं होगा, उनके पास में कोई डिग्री नहीं होगी, तो कोई ढंग का जॉब नहीं मिलेगा। अगर जॉब ही नहीं मिलेगा तो अर्निंग कहाँ से होगी। तो वो सब शिवरामन जो कर रहा है आज के डेट में, वो सब उनके बच्चों को भी करना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है जो हमारे देश में आपको ट्रा, ट्राइबल एरियाज में, विलेजेस में बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में ला देखने को मिलता है। सो I hope कि ये स्टोरी आपके समझ में आई हो। हम आगे बढ़ते इस चैप्टर में। सो Inter-State डिस्पैरिटीज़ को देखते हैं। तो Inter-State डिस्पैरिटीज़ क्या होती है एक्चुअली? तो Inter-State डिस्पैरिटी मतलब पहले डिस्पैरिटी का मतलब समझ लीजिए कि डिस्पैरिटीज़ का मतलब होता है और ग्रेट डिफरेंस। बहुत ज़्यादा जब डिफरेंस आपकी बात की जाती है तो तब वर्ड यूज़ किया जाता है डिस्पैरिटीज़। तो हमारे देश में बहुत सारे स्टेट्स है और यूनियन टेरिटरीज है, आपको पता ही है कितने स्टेट है कितने यूनियन टेरिटरी। तो क्या सभी स्टेट में एक जैसी पुअर की नंबर है या रिच लोगों की नंबर है, तो इसका आंसर नहीं है, राइट। महाराष्ट्र में जितने पुअर है उतने पंजाब हरियाणा में नहीं है, या केरला में जितने पुअर है उतने बाकी देश में नहीं है, राइट। तो बिहार आसाम में बिहार या उड़ीसा की जहाँ तक बात करते हो तो वहाँ पे poverty बहुत ज़्यादा है as compare to other parts of our country. तो इस रेशो को एक्चुअली हम बोलते हैं inter state disparities, right. So poverty in India also has the another aspect और dimension. तो यहाँ पे जो poverty देखने को मिलती है India में वो अलग अलग टाइप की poverty आपको देखने को मिलती है। The proportion of poor people is not the same in every state. तो हमारे आ, India के अलग अलग state में ये जो poverty का proportion है आपको अलग अलग देखने को मिलता है। All those state level poverty as a witness a secular decline from the level of early seventies. देखो आ, अगर नाइनटीन सेवेंटीज़ के दशक की बात करें तो तब बहुत ज़्यादा poverty हमारे देश में हुआ करती थी। आज की डेट में उतनी poverty नहीं है, लेकिन फिर भी the success rate of reducing poverty varies from state to state. तो ये जो poverty रेट जो कम हुआ है तो इसका जो सक्सेस रेट हमें state to state अलग अलग देखने को मिलता है। एकदम से सभी state में मतलब इक्वली poverty रिड्यूस नहीं हुई है। So recent estimate shows while the all India head count ratio, देखो ये all India head count ratio जो है तो इसकी मदद से ये डिटरमाइन किया जाता है कि हमारे देश में poverty कितनी है, बिलो poverty लाइन पीपल कितने हैं और एपीएल में कितने हैं, राइट। सो यहाँ पे देखिए कि जो मध्य प्रदेश है, आसाम है, यूपी है, बिहार है या उड़ीसा है, तो इन स्टेट्स में जो poverty आपको देखने को मिलती है वो 21.9% से भी ज़्यादा देखने को मिलती है। क्योंकि जब 2011-12 में जो यहाँ पे हेड काउंट रेशो को कैलकुलेट किया गया था तो 21.9% की अप्रॉक्सीमेट poverty को कैलकुलेट किया गया था, लेकिन उसी समय में मध्य प्रदेश, आसाम, यूपी, बिहार, उड़ीसा जैसे state में ये poverty 21.9% से भी ज़्यादा की थी। ओके, सो कितनी ज़्यादा थी तो इसमें देख सकते हो आप कि जो पुअरेस्ट state है वहाँ पे रेशो 33.7 से ले 32.6 इसको रिकॉर्ड किया गया था। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हो, यहाँ पे एक ग्राफ दिख रहा है आपको, तो इस ग्राफ में आप देख देख सकते हो कि किस तरह से बिहार, उड़ीसा, आसाम, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में जो poverty रेशियो है कितना ज़्यादा है। देखिए 33.7% की poverty बिहार में, मतलब 100 लोगों के पीछे 34 पर्सन्स आर पुअर। ये परसेंटेज का जो कैलकुलेशन है इसको कैसे याद रखना है आपको। अगर बिहार की बात करते हो आप इन द ईयर ऑफ 2011-12 में, तो ये पाया गया था कि बिहार में 100 लोगों के पीछे 34 पीपल्स क्या है, पुअर है। वही उड़ीसा में टू पीपल पुअर है सौ लोगों का अगर कैलकुलेशन किया जाए तो, ठीक है। आसाम में थर्टी टू है, सो मध्य प्रदेश में भी थर्टी वन पॉइंट सिक्स मतलब लगभग थर्टी टू लोग हैं। उत्तर प्रदेश में ट्वेंटी नाइन पॉइंट फोर मतलब थर्टी लोग यहाँ पे क्या है सौ लोगों के पीछे में पुअर है। तो देखो यहाँ पे आपको बहुत क्लोज डिस्पैरिटीज दिख रही है, लेकिन बाकी जहाँ पे हम केरला की बात करते हैं, पंजाब की बात करते हैं, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लो poverty है। केरला में सेवन पॉइंट वन परसेंट poverty है, तो पंजाब में एट पॉइंट थ्री परसेंटेज है, राइट। तो महाराष्ट्र में देखिए सेवनटीन पॉइंट फोर परसेंटेज की poverty है। तो ये जो आपको वेरिएशन देखने को मिलता है, इस वेरिएशन को हम यहाँ पे Inter-State Disparities बोलते हैं। तो हमें ये जो Inter-State Disparities देखने को मिलती है तो इसके कारणों को भी यहाँ पे डिस्कस करने की ज़रूरत है कि ये जो poverty वेरिएशन दिख रहा है तो इसका कारण क्या है कि आ, जितना पंजाब में poverty है उतना ही बिहार में क्यों नहीं है, उड़ीसा में क्यों नहीं है। तो इसको हम डिस्कस करेंगे आगे वाले स्लाइड में। So let's discuss it. So poverty declination in some state of India. In comparison there has been a significant decline in poverty in Kerala, Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Gujarat and West Bengal. देखो तो हमें केरला, जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, वेस्ट बंगाल जैसे स्टेट में बहुत ज़्यादा poverty में डिक्लिनेशन देखने को मिलता है। तो इसके कारण क्या है, जैसे पंजाब हरियाणा जो स्टेट है तो ट्रेडिशनली वहाँ पे poverty रिड्यूस करने में उन लोगों को बहुत ज़्यादा सक्सेस मिली है because of high agricultural growth rate, क्योंकि वहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर का बहुत ज़्यादा क्या हुआ है, डेवलपमेंट हुआ है, और उसी के दम पे वहाँ की poverty क्या करने में उनको सक्सेस मिली है, रिड्यूस करने में सक्सेस मिली है। देखो गवर्नमेंट ने जब ग्रीन रिवॉल्यूशन प्रोग्राम चलाया था तो मैक्सिमम जो बेनिफिट्स है तो वो पंजाब हरियाणा यूपी वाले स्टेट्स में ही मिला था। खास करके पंजाब हरियाणा में कैसे मैदानी एरिया है, वहाँ पे लैंड भी बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, वहाँ उस एरिया में इरिगेशन सिस्टम बहुत अच्छा डेवलप है। तो वहाँ के किसानों ने क्या किया, इरिगेशन सिस्टम का सही तरीके से फ़ायदा उठाया, उसके साथ में जो मॉडर्न इनपुट्स है एग्रीकल्चर के लिए जो चाहिए, जैसे पेस्टिसाइड है, फर्टिलाइज़र है, इंसेक्टिसाइड्स है, हाई यील्ड वैरायटीज़ है, राइट। तो इन सभी चीज़ों का यूज़ करके उन्होंने वहाँ का जो मतलब फार्म प्रोड्यूस है उसका प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा लेवल तक बढ़ा लिया, सरप्लस प्रोडक्शन किया, और इसके चलते वहाँ की जो poverty है वो रिड्यूस होने में बहुत ज़्यादा मदद मिली और आज पंजाब हरियाणा में poverty रेट आपको लो देखने को मिलता है। सेकेंड थिंग हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि केरला स्टेट जो है, तो अभी केरला में तो खेती इतनी डेवलप नहीं है। पहला कारण देखा हमने agricultural development in Punjab Haryana, तो poverty is reduce there, okay. But Kerala में तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जो एग्रीकल्चर सेक्टर है इतना डेवलप तो नहीं है वहाँ पे, राइट। वहाँ पे तो पानी ही पानी है बोलते, राइट। तो केरला में क्यों poverty रेट सबसे कम है? तो देखो केरला का लिटरेसी रेट बहुत अच्छा है। मतलब केरला की गवर्नमेंट ने क्या किया कि केरला के जो लोग है, पॉपुलेशन है केरला की, उसके ऊपर मतलब ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के ऊपर में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की। मतलब लोगों की जो एजुकेशन है, लोगों के अंदर में जो स्किल है, लोगों का जो स्वास्थ्य है, इसके ऊपर में बहुत ज़्यादा फोकस किया। और ये सब इन्वेस्टमेंट करने से हुआ क्या कि वहाँ पे एक ह्यूमन रिसोर्स डेवलप हुआ। तो जो ह्यूमन रिसोर्स कहीं इंडस्ट्री में काम कर सकता है, सर्विस सेक्टर में जॉब्स कर सकता है, बाहर अब्रॉड जाके अपनी सर्विसेज दे सकता है, तो ऐसे लोग वहाँ पे क्रिएट किए गए, राइट। तो उससे क्या हुआ कि आज केरला हमारी इंडिया में सबसे नंबर वन पे आता है कि जो फॉरेन रिवेन्यू को इंडिया में लाता है, राइट। बहुत सारे लोग केरला से मतलब अब्रॉड जाके आ, बाहर कंट्रीज में जाके क्या करते हैं, जॉब्स करते हैं। और हमारे देश में भी अलग अलग इंस्टीट्यूशंस, अलग अलग फैक्ट्रीज, बड़े बड़े जगहों पे क्या करते हैं, वो जॉब्स करते हैं। तो मतलब उस लायक बना दिए लोगों को कि वो बाहर जाके काम काम कर सके जहाँ जहाँ पे जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ हो। तो ये एक दूसरा कारण है कि poverty को रिड्यूस किया जा सकता है। I hope कि first to second and third point आपका क्लियर हुआ। फोर्थ पॉइंट में हम ये देखेंगे कि वेस्ट बंगाल में आ, किस वजह से poverty को रिड्यूस किया गया इतने आ, मतलब रैपिडली। तो वहाँ पे जो लैंड रिफॉर्म मेजर्स लिए गए, मतलब आ, देखो जब हम आज़ाद हुए तो आ, हमारी ये जो लैंड हुआ करती थी तो बड़े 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 जो ज़मींदार लोग वगैरह हुआ करते थे, तो उनके पास में लैंड हुआ करती थी, बड़ी बड़ी लैंड हुआ करती थी, 200 एकड़, 300 एकड़, 400 एकड़, थाउजेंड्स ऑफ हेक्टर की लैंड एक एक व्यक्ति के पास में हुआ करती। और मैक्सिमम जो ट्राइबल लोग है या जो S T S C category के लोग है या जो बाकी मिडिल क्लास लोग है, तो उनके पास में खुद की कोई लैंड नहीं हुआ करती थी। तो बंगाल में लैंड रिफॉर्म एक्ट को लागू किया गया और उसके थ्रू कैसे लैंड का फिर से रीडिस्ट्रीब्यूशन किया गया। मतलब ज़मीन जो ज़मींदार की एक्सेस ऑफ जो लैंड हुआ करती थी उसको सीज किया गया और सीज में जिस ज़मीन को मतलब जब्त किया गया उसको बाद में जिन लोगों के पास में ज़मीन नहीं थी उनको बांटा गया। तो लोगों के पास में ज़मीन आने से क्या हुआ, लोगों ने अपने फैमिली को, फैमिली की जो फूड की नीड थी उसको पूरा करने के लिए कल्टीवेशन करना शुरू कर दिया। तो और उससे क्या हुआ कि लोगों को मतलब एक यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हुआ यहाँ पे लोगों के लिए, और लोगों की जो फूड की नीड थी वो भी सेटिस्फाई होना शुरू हो गया। तो उसके कारण वेस्ट बंगाल जैसे स्टेट में क्या हुआ, लैंड रिफॉर्म मेजर्स के कारण poverty रेट बहुत ही रैपिडली रिड्यूस होने में मदद मिली। इसके बाद में हम बात करेंगे कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश जैसे स्टेट की कि वहाँ पे जो poverty इतनी ज़्यादा थी तो वो रैपिडली रिड्यूस होने का कारण क्या है। तो वहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट में और स्टेट गवर्नमेंट ने जिस तरह से पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन किया फूड ग्रेन्स का, तो वो काफ़ी मतलब एप्रिसिएटेबल है। उसमें जो ट्रांसपेरेंसी उन्होंने दिखाई और जो मॉनिटरिंग सिस्टम डेवलप किया, तो उससे क्या हुआ कि वो लास्ट तक जो पुअर व्यक्ति था तो उसके पास तक फूड ग्रेन्स को पहुंचाया गया, जिसके कारण उनको बहुत ज़्यादा फूड सेफ्टी, फूड सिक्योरिटी मिली। और फूड सिक्योरिटी के कारण वो क्या हुआ कि उनके जो फूड अर्निंग के लिए जो उनको स्ट्रगल करना था उसमें उनका समय भी बच गया, पैसा भी बच गया और वो दूसरा काम करने में क्या उनको उससे मदद मिली। ताकि नहीं तो देखो होता क्या है, अभी अभी जो एग्जांपल हमने देखा यहाँ पे कि जो शिवारमन था, तो शिवारमन अपने एट फैमिली एट मेंबर की जो फैमिली है तो उसके दो समय के ब्रेड एंड बटर के लिए वो स्ट्रगल कर रहा है। अगर गवर्नमेंट की फूड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से उसको मदद मिल जाती तो शायद वो अपने बच्चों को क्या कर पाता, जो उसके पास में पैसे थे जो अभी फूड के ऊपर में उसके खर्च हो रहे तो वो उसको स्कूल में भी भेज सकता था। तो सेम ये यही आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में हुआ कि गवर्नमेंट ने ये जो फूड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसके थ्रू फूड ग्रेन्स को लोगों तक पहुंचाया और इस वे से लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने की कोशिश की। और इसका रिजल्ट देखने को मिला आपको कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में भी पा, जो poverty रेट है वो क्या हुआ, रिड्यूस हुआ। सो नेक्स्ट स्लाइड पे हम Global Poverty Scenario को डिस्कस करेंगे। तो ये Global Poverty Scenario में क्या पढ़ना है हमको कि पूरे वर्ल्ड, देखो ये जो poverty है हमारे ही देश में नहीं है, पूरे वर्ल्ड में अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग रीजन में आपको देखने को मिलती है। लेकिन इसका सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट है वो आपको डेवलपिंग कंट्रीज में ज़्यादा देखने को मिलता है। The proportion of people in the developing countries living in extreme economic poverty. तो देखो वर्ल्ड में जो poverty का proportion है वो डेवलपिंग कंट्री में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये किसका मानना है, वर्ल्ड बैंक का मानना है। अभी ये वर्ल्ड बैंक क्या है, एक्चुअली वर्ल्ड बैंक एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, राइट। और इसका काम क्या है वर्ल्ड बैंक का, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन तो है, तो ये अ, ये क्या करता है ये बैंक एक्चुअली, ये लोन्स और ग्रांट्स को प्रोवाइड करता है उन गवर्नमेंट्स को जो तो छोटी गवर्नमेंट्स होती है, मतलब लो गवर्नमेंट या मिडल, लो या मिडल इनकम वाली जो कंट्रीज होती है, तो उनको लोन्स और ग्रांट्स प्रोवाइड करती है ताकि उन कंट्रीज़ में डेवलपमेंटल जो प्रोजेक्ट्स है वो चले और उन कंट्रीज़ का विकास होने में ये मदद कर सके। तो ये वर्ल्ड बैंक क्या करती है, एक सर्वे करती है और poverty लाइन को डिफाइन करती है। तो उसके थ्रू देखा जाता है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है उसमें poverty रेट कितना है, poverty रेशो कितना है। तो यहाँ पे जो मैं वर्ल्ड बैंक की बात कर रहा हूँ, तो वर्ल्ड बैंक एक्चुअली ये 1944 में इस्टेब्लिश की गई थी, जिसका हेडक्वार्टर आज की डेट में वॉशिंगटन डीसी में है, यूनाइटेड स्टेट्स में। ओके, और इसकी जो मेंबर कंट्रीज है about I think 189 countries है। इसमें भी वर्ल्ड बैंक में आई आईबीआरडी और आईडीए वगैरह आता है, तो इसको कभी सेपरेट लेक्चर में हम डिस्कस कर लेंगे जब हमारी स्कूल स्टार्ट हो जाएंगी, राइट। सो देखो यहाँ पे वर्ल्ड बैंक की जो बात कर रहा हूँ, तो वर्ल्ड बैंक ने जो poverty लाइन को यहाँ पे डिफाइन किया है, तो ये माना जाता है कि जिनकी income less than dollar one point nine zero per day होती है तो उनको यहाँ पे पुअर के कैटेगरी में रखा जाता है, राइट। सो यहाँ पे जो देखने को मिलता है तो वर्ल्ड बैंक भी ये मानती है कि डेवलपिंग कंट्रीज़ में जो 1990 में परसेंटेज रिकॉर्ड किया गया था वो 35% की poverty को रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन वर्ल्ड बैंक के जो लेटेस्ट रिकॉर्ड है 2013 के, उसमें ये भी पाया गया कि ये जो poverty है वो रैपिडली रिड्यूस हुई है और 10.68 की यहाँ पे रिकॉर्ड देखने को मिलती है आपको परसेंटेज ग्रोथ, हाँ तो रिडक्शन, राइट। तो यहाँ पे 15% की रिडक्शन हुई है जो कि 10.68% 2013 में इसको रिकॉर्ड किया गया। I hope कि ये फर्स्ट पॉइंट आपके क्लियर कट समझ में आया हो। यहाँ पे मैंने दो चीज़ें बताई है आपको। पहली चीज़ ये बताई है कि जनरली ये जो poverty, एक्सट्रीम poverty जो होती है वो आपको डेवलपिंग कंट्रीज़ में देखने को मिलती है। वर्ल्ड बैंक ये मानती है कि जिस कंट्री की जो पर व्यक्ति जो इनकम होती है वो डॉलर वन पॉइंट नाइन्टी से कम होती है उसको poverty मतलब पुअर माना जाता है, poverty की कैटेगरी में रखा जाता है। और यहाँ पे रेशो भी कैसे फॉल हुआ है ये भी यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है। Second thing, although there has been a substantial reduction in global poverty, भले ही एक मास लेवल पे मतलब आपको देखने को मिलता है कि Global Poverty में यहाँ पे रिडक्शन हुआ हो, it is mark with the great regional differences. फिर भी दुनिया के ऐसे बहुत सारे रीजन्स है वहाँ पे जो poverty रेशियो है वो एकदम से कैसे मतलब रिड्यूस नहीं हुआ है, इक्वली रिड्यूस नहीं हुआ है। जैसे हमने अभी अभी इंडियन इंटर स्टेट की बात की थी कि केरला में जितनी poverty है उतनी आपकी आसाम में नहीं है, आ, मतलब आसाम में बहुत ज़्यादा है या बिहार में बहुत ज़्यादा है। तो वैसा ही पूरे ग्लोब की अगर बात करते हैं, हम वर्ल्ड की बात करते हैं, तो वहाँ पे भी ऐसे अलग अलग रीजन्स है जहाँ पे poverty रेशियो आपको कम ज़्यादा देखने को मिलता है। ओके, तो उसको हम मैप की मदद से समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। So poverty decline in China and South East Asian country. Okay, China में जिस तरह से poverty डिक्लाइन हुई है और बाकी जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है जिसमें India है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, राइट, या श्रीलंका है।
तो ये जो देखने को मिल रहा है आपको, तो इसके कारण क्या बताया गया कि इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ मतलब क्या, जैसे इकोनॉमिक, इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया है, economy is a system where the jobs are offer, मतलब जहाँ पे काम करने के लिए आपको ऑफर किया जाता है और जहाँ पे काम ऑफर होता है, मतलब वर्क ऑफर किया जाता है, तो वर्क ऑफर, जब लोगों को वर्क ऑफर किया जाए, लोग, लोग काम करेंगे वहाँ पे, तभी तो उनको इनकम आएगी, और इनकम आएगी तभी तो वो अपने ज़रूरतों को पूरा कर पाएँगे। अगर लोग ज़रूरतों को पूरा कर पाएँगे तो वो पुअर क्यों होंगे, राइट। तो आई होप कि कॉन्सेप्ट आप समझ रहे हो यहाँ पे। तो इकोनॉमिक ग्रोथ इस एरिया में आपको देखने को मिलती है और उसके कारण इकोनॉमिक ग्रोथ के चलते यहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी हुई है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के लिए, राइट। तो इन कारण चाइना में और साउथ एशियन कंट्रीज में जिस तरह से ये जो poverty रिडक्शन देखने को मिलता है, तो इसके बेसिक दो ही कारण माने जाते हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है, मतलब जो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर है यहाँ पे जॉब्स क्रिएट हुए हैं, और जॉब्स क्रिएट होने के कारण यहाँ पे लोगों के पास में इनकम आई है, और इनकम आने के कारण लोगों की जो बेसिक नीड्स है उसको लोगों ने पूरा करना शुरू किया, और इसीलिए poverty रेट यहाँ पे कम देखने को मिलता है। इसके साथ साथ इन चाइना और बाकी south east south Asian countries में ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के ऊपर में बहुत ध्यान दिया गया, जैसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को खोला गया, राइट, स्किल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशंस को खोला गया, लोगों के हेल्थ के ऊपर में फोकस किया गया, इसीलिए मेडिकल मेडिकल सेक्टर में बहुत ज़्यादा यहाँ पे डेवलपमेंट हुई है। तो उसके कारण यहाँ पे ओवरऑल poverty रेशो कम होते हुए आपको देखने को मिलता है। ओके, सो हम बात करेंगे कि number of poors in China has come down from 88.3% in 1981 to 14.7% in 2008। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि चाइना में एक समय में 1981 की अगर बात करते हो आप तो 88.3% लोग पुअर थे, मतलब 100 में से नाइन, अबाउट 90 लोग क्या थे, गरीब थे चाइना में 1981 की बात करते हो तो आप। वही अगर 2008 की अगर बात करते हो आप तो 14.7% लोग यहाँ पे गरीब थे, मतलब पुअर थे। तो ऐसा क्या हुआ चाइना में? चाइना में यस इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ, ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर में काम करना शुरू हुआ, तो उसका रिजल्ट मिला यहाँ पे कि केवल 15% लोग क्या, क्या थे, पुअर थे 2008 में। और अभी 2013 की रिपोर्ट क्या बोलती है कि चाइना में अभी केवल 100 में से 2 लोग ही क्या है, गरीब है। 1.9 का मतलब 2 मान के चलते हैं हम, राइट। तो ये इतना ज़्यादा इम्पैक्ट आपको देखने को मिलता है। सो नेक्स्ट डिस्कस करेंगे हम इसमें कि in the countries of South Asia, India, Pakistan, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Bhutan, the decline has also been rapid from 54 to 15%। तो यहाँ पे भी अबाउट 54% की poverty पहले देखने को मिलती थी, जो कि आज की डेट में फिफ्टीन परसेंट के लगभग आसपास है। लेकिन ये इसमें भी वेरिएशन देखने को मिलता है आपको। तो I hope कि ये जो Global Poverty Scenario है वो आपके समझ में आया हो यहाँ पे। So despite decline in the percentage of the poor, the number of poor has declined significantly from 44% in 1990 to 70% in 2013, right. तो यहाँ पे परसेंटेज में ये बताया गया है कि ये जो डिक्लिनेशन हुआ 1990 में, यहाँ पे 44% की poverty आपको रिकॉर्ड की गई थी, अभी 2013 में ये 17% पे आके रुकी हुई है। ओके, सो आई होप कि ये सभी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुई हो यहाँ पे। सो, इसका कारण क्या माना जाता है कि डिफरेंट poverty लाइन, देखो यहाँ पे India में ये सब जो वेरिएशंस आपको देखने को मिलते हैं कि पहले जो 54% बोला गया था, उसके बाद में 44% बोला गया, अभी 17%, अभी शुरुआत में ही चैप्टर के हमने देखा कि 24% आज की डेट में है हमारे यहाँ पे। तो इसके अलग-अलग कारण है कि आ, ये जो poverty लाइन है उसको डिफाइन करने के लिए हमारे यहाँ पे अलग-अलग कमेटियाँ बनाई गई थी, राइट। तो जैसे कि आपको पता हो, मैंने लास्ट लेक्चर में बोला था, लकड़वाल कमेटी बनाई गई थी हमारे यहाँ पे। तो इन्होंने अपनी स्टडी की और गवर्नमेंट को रिपोर्ट दी और उसके हिसाब से बताया कि इतने इतने परसेंटेज यहाँ पे क्या है poverty है। तो मैं यहाँ पे आपको होमवर्क दे रहा हूँ कि आपको लकड़वाल कमेटी के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन निकालना है, राइट। तो उसके बाद में तेंदुलकर कमेटी आई थी, उसके बाद में अर्जुन सेन गुप्ता कमेटी आई थी बीच में, और लास्ट में रंगराजन कमेटी आई थी। तो रंगराजन कमेटी ने तो ये बोला था कि 29.5% जो लोग हैं आज हमारे टोटल पॉपुलेशन के उतने poverty के अंदर है, राइट, 29.4%। अभी यहाँ पे देखो 17% की बात चल रही है और ये रिपोर्ट जो है वो 2011-12 में आई थी। 2011-12 में जो रंगराजन कमेटी की रिपोर्ट आई थी तब क्या बोला गया था कि 29.5% peoples are under the poverty. Okay, तो उन्होंने ये बताया था, क्या आधार बताया था कि गांव में रहने वाले लोग जो है अगर 32 रुपीज़ पर डे के नीचे अगर अर्न करते तो वो गरीब है, और शहर में रहने वाले जो लोग हैं वो अगर 47 रुपीज़ पर डे से कम अर्न करते हैं, less than 47 rupees per day earn करते हैं तो वो गरीब है। ये उन्होंने रंगराजन कमेटी में बताया गया था। तो इससे ये पता चलता है कि हमारे यहाँ पे poverty लाइन की डेफिनेशन जो है तो वो जैसे जैसे चेंज हुई है और ये हर 5 साल के बाद में पीरियोडिकली इसको चेंज किया जाता है। हाँ, क्योंकि देखो महंगाई बढ़ती है, इन्फ्लेशन बढ़ता है, आ, ब, क्या होता है, चेंज होता रहता है, तो उसके अकॉर्डिंग इसको भी चेंज किया जाता है और उसके कारण ये जो आंकड़े हैं वो हर 5 साल के बाद में बदल भी जाते हैं, ऊपर नीचे चला जाता है ये सब चीज़ें। सो आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ हो यहाँ पे। इसके ऊपर में डेफिनेटली क्वेश्चन बनता है, तो सारी चीज़ों को ध्यान से समझिए आप। सो नेक्स्ट चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे कि जहाँ तक हम सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज़ की बात करते तो वहाँ पे भी आपको poverty में एक declination देखने को मिला है 54 परसेंटेज से 41 परसेंटेज तक, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा रैपिडली डिक्रीज नहीं हुआ है as compare to South Asian countries, right. So अगर लैटिन अमेरिका की बात करते हो, the the ratio of poverty has also declined from 16% in 1990 to 5.4% in 2013. Latin America को अगर सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज के साथ में आप कंपेयर करके देखते हो तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस आपको देखने को मिल जाते हैं, राइट। सो जब जहाँ तक हम बात करते हैं कि the proportion of people living under poverty in different countries as defined by the international poverty line, तो इंटरनेशनल poverty लाइन जो वर्ल्ड बैंक ने दी है कि वहाँ पे डॉलर 1.90 से लेस देन अगर इनकम पर व्यक्ति की है तो उसको पुअर समझा जाता है, राइट। तो कुछ इसी हिसाब से कैसे इन सभी चीज़ों को कैलकुलेट किया जाता है ओवर the globe, पूरे दुनिया के लिए, बाकी पार्ट्स के लिए। सो यहाँ पे एक मैंने टेबल दिया है आपको, उस टेबल से आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी कि किस कौन सी कंट्री सबसे ज़्यादा पुअर है और कौन सी नहीं है। So percentage of population below dollar one point nine zero, okay, तो 2011 का ये रिकॉर्ड है। तो इसमें देखो नाइजीरिया सबसे ज़्यादा पुअर देखा गया है कि नाइजीरिया की जो परसेंटेज है वो 53.5% जो लोग है वो आ, उनकी जो इनकम है वो डॉलर 1.90 के नीचे है। सो बांग्लादेश सेकंड नंबर पे आता है यहाँ पे। यहाँ पे देखो अभी आप बोलोगे कि बांग्लादेश के बाद में तो इंडिया भी है 21.2, राइट, तो इसका प्रतिशत तो ज़्यादा है। तो लेकिन ये होता क्या है कि इसकी डेफिनेशन थोड़ी अलग इसलिए होती है कि नाइजीरिया में जो आ, लोगों की ज़रूरतों का जो सामान है, हाँ, वो जितना महंगा मिल रहा है वो ज़रूरी नहीं है कि बांग्लादेश में उतना महंगा मिले या India में उतना महंगा मिले या चाइना में मिले। तो वो आ, उस आ, उस कंट्री के आ, ऊपर में डिपेंड होता है कि वहाँ के कंट्री के लोगों की लाइफस्टाइल कैसी है, वहाँ पे जो प्रोडक्शन हो रहा है तो वहाँ के जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही है तो उसकी प्रोडक्शन और मार्केट कॉस्ट कितनी है उसके ऊपर में भी, और उसके बाद में लोगों का कंजम्पशन कितना है, एक्सपेंडिचर कितना है, तो उसके ऊपर में एक्चुअली ये डिपेंड होता है। फिर भी ओवरऑल जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड दिया गया है यहाँ पे कि डॉलर 1.90 से आ, मतलब कम अगर अर्निंग है वहाँ पे तो कितने ज़्यादा पॉपुलेशन उसमें एंगेज होती है, तो उसके अकॉर्डिंग इस टेबल को देने की कोशिश की है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो, तो इन डेटा को आपको याद रखना है, एग्जाम में आपको ये डेटा पूछा जाता है। सो I hope कि इस टेबल में जो भी चीज़ें दी है बड़े आसानी से आप ध्यान में रख लोगे। सो इसके बाद में हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा यहाँ पे कि Causes of Poverty क्या है, और आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम डिटेल में उसके बाद में जो poverty एलिवेशन के लिए गवर्नमेंट ने क्या-क्या मेजर्स लिए हैं, कौन-कौन सी स्कीम चलाई है, उसको नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर करेंगे, राइट। सो यहाँ पे देखिए एक जो Causes of Poverty है, तो Causes of Poverty में सबसे पहले India में जो poverty जिस तरह से एंटर हुई है तो उसका कारण क्या माना जाता है कि low level of economic development in colonial time. तो कॉलोनियल टाइम में क्या हुआ, there were a number of causes of widespread poverty in India. One historical reason is the low level of economic development under the British colonial administration. तो ये जो ब्रिटिश कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन था हमारे यहाँ पे, तो यहाँ पे उन लोगों ने हमारी लोकल इंडस्ट्री को बूस्ट नहीं होने दिया और जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो मतलब फिनिश गुड्स प्रोड्यूस होता था तो उसको हमारी इंडियन मार्केट में उन्होंने क्या किया, बेचने की कोशिश की, तो उसके कारण यहाँ की लोकल इंडस्ट्री पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। और यहाँ पे लोकल इंडस्ट्री बर्बाद होने के कारण देखो आ, मतलब जो लोकल इंडस्ट्री यहाँ पे ग्रो होने की कोशिश कर रही थी उसको उन्होंने स्पॉइल कर दिया, तो लोगों को जॉब्स ही नहीं मिले। अगर लोगों को जॉब्स नहीं मिलेंगे तो अर्निंग कहाँ से होंगी, और अर्निंग नहीं होंगी तो लोग अपने ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे, तो वो तो गरीबी हो जाएंगे ना आखिरी में, आफ्टर ऑल। तो इस टॉपिक को, Causes of Poverty को अलग से हम नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे कवर। फिलहाल आप इन कुछ पॉइंट्स को याद रख लीजिए यहाँ पे कि जैसे मैंने बताया कि low level of economic development in colonial rule, तो ब्रिटिश लोगों ने हमारे देश को सिर्फ लूटने का काम किया था, यहाँ पे को मतलब जो लोकल इंडस्ट्री थी उनको डेवलप नहीं होने दिया और उनके यहाँ पे जो इंडस्ट्री थी, जो इंडस्ट्रियल प्रोड्यूस होता था उस प्रोड्यूस को यहाँ पे उन्होंने पूरी तरह से बेचने की कोशिश की और जिससे उन्हें ज़्यादा फ़ायदा होता था। तो वही चीज़ें वो India जैसे कॉलोनीज़ में करते थे, जैसे आपको पता ही है इन इंडिगो कल्टीवेशन वगैरह वो बहुत ही ज़ोर ज़बरदस्ती से करते थे यहाँ पे। तो वो सब चीज़ें आपने हिस्ट्री में पढ़ी है। हाँ, इसके अलावा ह्यूज इनकम इनइक्वालिटी, यहाँ पे मतलब कुछ ऐसे अपर कास्ट के लोग थे या कुछ मतलब ये हमारी जो सोसाइटी थी वो अलग-अलग सेक्शन में डिवाइड हो चुकी थी। आ, कुछ सेक्शन के लोगों को बहुत ज़्यादा हाई इनकम मिलता था तो कुछ सेक्शन को मतलब ब्रेड एंड बटर के लिए भी पैसे नहीं होते थे, इतनी लो इनकम होती थी। और जो गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज थी बाकी के आफ्टर इंडिपेंडेंस, तो उतनी ज़्यादा एडुकेट नहीं थी कि जो यहाँ पे जे जो लैंड रिफॉर्म जैसी चीज़ों को हमने डिस्कस किया था तो वो एडिक्वेट तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हुई थी। और कुछ सोशो कल्चर या इकोनॉमिक फैक्टर्स भी थे जिनके कारण हमारे यहाँ पे poverty, कैसे poverty आई भी और आज के डेट में भी ये poverty है, राइट। तो ये poverty एकदम से कैसे गायब तो होने वाली नहीं है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत है। तो इन सभी पॉइंट्स को हम डिटेल में थोड़ा सा क्या करेंगे, दूसरे लेक्चर में कवर करेंगे। अभी मैंने सिर्फ ओवरव्यू बताया आपको, ये दो चार पॉइंट्स है, तो इसको अच्छी तरह से रीड कीजिए और प्रिपेयर कीजिए। आ, हो सके तो इस वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिए। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम्स आता है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइए मुझे, नो प्रॉब्लम एट ऑल।
You have to feel free to ask me anything uh, on this uh, topic uh, at any time, no problem at all. So thanks for watching this video here. See you in the next video.